आदाब, नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, Pal Pal News के न्यूज़ रूम से मैं हूं आपके साथ Nadeem Akram. नफरत के सौदागर जिहादी आतंकी सुरेश चव्हाणके, आप भी सोच रहे होंगे कि ये शब्द का इस्तेमाल सिर्फ सुरेश चव्हाणके करते हैं, वो भी मुसलमानों के लिए, क्योंकि यूपीएससी में जिस तरीके से मुस्लिमों की संख्या बढ़ रही है उससे सुरेश चव्हाणके पूरी तरीके से बौखला गए और बौखलाहट में वो हर हरकत करने के लिए उतारू हो गए जिससे देश शर्मिंदा हो, जिससे लोगों में नफरत बढ़े। उसी को लेकर के वो एक अपना छोटा सा वीडियो ट्विटर पर वायरल करते हैं और देखते ही देखते ये वीडियो आग की तरह फैल जाता है, सिर्फ इसलिए कि जो नफरत वो फैला रहे थे इस वीडियो के जरिए, उस नफरत के मुंह पर एक करारा तमाचा जड़ दिया। जब जब तमाम देश के बड़े-बड़े आला अधिकारियों ने सुरेश चव्हाणके के ऊपर कार्रवाई करने की मांग की और खुद कुछ लोग आगे निकल करके आए जिन्होंने इनके ऊपर कार्रवाई भी कर दी। ट्विटर पर हंगामा मचा। ट्विटर को देखते ही देखते सोशल मीडिया के हर एक प्लेटफॉर्म पर हंगामा मचने लगा और इस हंगामे में सुरेश चव्हाणके जवाब देने लगे, बल्कि अपने आप को डिफेंड करते हुए कि शुक्रवार को 8 बजे ये प्रोग्राम प्रसारित होगा और जो लोग सवाल पूछ रहे हैं उनके इन सवालों का जवाब भी दिया जाएगा। पर जो तमन्ना कर रहे थे सुरेश चव्हाणके के 8 बजे प्रोग्राम होगा, वो नफरत फैलाएंगे, मुसलमानों को जी भर के कोसेंगे, पर दिल्ली High Court ने उनकी नफरत और उनके मुंह पर एक करारा तमाचा जड़ दिया है। क्या कुछ दिल्ली High Court ने एक फैसला लिया है उसे मैं आपके सामने एक बार पढ़ करके सुनाता हूं। सुदर्शन टीवी के एडिटर इन चीफ सुरेश चव्हाणके ने सोशल मीडिया पर अपने शो का एक प्रोमो वीडियो पोस्ट किया था, जिसे लेकर चारों तरफ से जमकर आलोचना हुई और कई बड़े अधिकारियों ने उनके खिलाफ कार्रवाई की बात कही। अब दिल्ली High Court ने इस विवादित शो के टेलीकास्ट पर रोक लगाने का आदेश जारी किया है। इसमें सिविल सर्विस में मुस्लिमों की बढ़ती संख्या को जिहाद कहकर बुलाया गया था। सुरेश चव्हाणके का ये शो बिंदास बोल शुक्रवार रात 8 बजे टेलीकास्ट होना था, लेकिन इससे पहले जामिया मिलिया इस्लामिया के एक छात्र ने High Court में याचिका दायर कर इस शो के टेलीकास्ट को रोकने की मांग की। इस पर कोर्ट ने सुनवाई करते हुए इस विवादित शो पर रोक लगाने का आदेश दे दिया है। जामिया के छात्र की तरफ से वकील शदन फरसत ने कोर्ट में दलील दी उन्होंने बताया कि कोर्ट ने इस मामले में चैनल को नोटिस जारी किया है और इस मामले की अगली सुनवाई अब 7 सितंबर को होगी। सुदर्शन टीवी पर 28 अगस्त को टेलीकास्ट होने वाले एक शो को लेकर चैनल के editor in chief सुरेश चव्हाणके ने एक वीडियो पोस्ट किया था, जिसमें बताया गया है कि शो में किस मुद्दे को लेकर बात होगी। उसमें उन्होंने एक पूरे समुदाय को ही कटघरे में खड़ा कर दिया। उन्होंने इस वीडियो के साथ लिखा, सावधान, लोकतंत्र के सबसे महत्वपूर्ण स्तंभ कार्यपालिका के सबसे बड़े पदों पर मुस्लिम घुसपैठ का पर्दाफाश, यूपीएससी जिहाद, नौकरशाही जिहाद, देश को झकझोर देने वाली इस सीरीज का लगातार प्रसारण प्रतिदिन शुक्रवार 28 अगस्त रात 8 बजे से सिर्फ सुदर्शन न्यूज पर। सुदर्शन टीवी के इस शो को लेकर आईपीएस एसोसिएशन की तरफ से भी बयान जारी हुआ था, जिसमें कहा गया था कि सुदर्शन टीवी पर एक न्यूज स्टोरी को प्रमोट किया जा रहा है, जिसमें सिविल सर्विस के उम्मीदवारों को धर्म के आधार पर निशाना बनाया गया है। हम इस कम्युनल और गैर जिम्मेदाराना पत्रकारिता की निंदा करते हैं। तो वहीं इंडियन पुलिस फाउंडेशन ने तो इस कंटेंट को जहर करार दे दिया। उन्होंने ट्विटर पर लिखा, आईपीएस और आईएएस ज्वाइन करने को लेकर नोएडा के एक टीवी चैनल ने एक नफरत भरी स्टोरी चलाई है जो अल्पसंख्यक समुदाय के खिलाफ है। हम इसे रूटेड करने से इसलिए बच रहे हैं क्योंकि ये एक शुद्ध जहर है। हमें उम्मीद है कि news broadcasting stand standard authority, UP police और सरकारी अथॉरिटी सख्त एक्शन लेगी। आपको बता दें कि विवादों में रहने वाले सुदर्शन न्यूज चैनल के एडिटर इन चीफ चव्हाणके ने चर्चा में इस बार वो अपने एक शो को लेकर चर्चा में हैं। दरअसल सुदर्शन टीवी पर 28 अगस्त को टेलीकास्ट होने वाले एक शो को लेकर के देश भर में हंगामा मचा हुआ है और इसको लेकर के अनेक लोगों ने इनके चैनल को और इनको बैन करने की मांग की है। तो वहीं आईपीएस एसोसिएशन ने भी इसको लेकर के कड़े शब्दों में आलोचना की थी। तो वहीं इंडियन पुलिस फाउंडेशन की तरफ से भी इस चैनल और सुरेश चव्हाणके की निंदा की गई। साथ ही यूपी सरकार से मांग की गई कि उनके खिलाफ सख्त एक्शन लिया जाए। इंडियन पुलिस फाउंडेशन ने ट्विटर पर लिखा, आईपीएस और आईएएस ज्वाइन करने को लेकर नोएडा के एक टीवी चैनल ने नफरत भरी स्टोरी चलाई जो अल्पसंख्यक समुदाय के खिलाफ है और हम ये मांग करते हैं कि इस जिहादी के खिलाफ सख्त से सख्त एक्शन लिया जाए। तो वहीं आईपीएस एसोसिएशन के अलावा सिविल सर्विसेज ने कुछ अधिकारियों ने भी इस वीडियो पर कमेंट किए और इसकी निंदा की, जिसमें ये लोग कह रहे हैं कि इस तरह की पत्रकारिता किसी भी हाल में बंद होनी चाहिए। सिविल सर्विस से जुड़े लोगों के अलावा कई बड़े पत्रकारों और बुद्धिजीवियों ने भी सुरेश चव्हाणके के इस शो की आलोचना की और कार्रवाई की मांग की। लोग ट्विटर से भी अपील कर रहे हैं कि वो एक खास समुदाय को टारगेट करने वाले और नफरत फैलाने वाले इस वीडियो को जल्द से जल्द हटाएं। तमाम आलोचनाओं के बाद भी सुरेश चव्हाणके अपने स्टैंड पर हैं। जो उनके खिलाफ ट्वीट कर रहे हैं वो उन्हें अपना शो देखने के लिए कह रहे हैं। उनका दावा है कि वो अपनी बात को शो के दौरान साबित कर देंगे। महाराष्ट्र के शिरडी से आने वाले सुरेश चव्हाणके सुदर्शन टीवी नाम से अपना चैनल चलाते हैं। वो पिछले साल से इस चैनल के एडिटर इन चीफ हैं। पहले चैनल पुणे से शुरू किया गया, लेकिन बाद में इसे नोएडा शिफ्ट कर दिया गया। चव्हाणके दावा करते हैं कि उन्होंने बचपन में ही राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ ज्वाइन कर लिया था। इसके बाद कॉलेज में उन्होंने अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद की सदस्यता ली और पॉलिटिक्स में आए। साथ ही उनका संघ के बड़े नेताओं के साथ लगातार मेलजोल बढ़ता गया। अधिकार उन्होंने अपना न्यूज़ चैनल शुरू किया, लेकिन न्यूज़ चैनल शुरू करने के बाद कई बार सुरेश चव्हाणके विवादों में रहे। उनके खिलाफ यौन शोषण का भी आरोप लगा था। इसके अलावा उनके विवादित बयानों और चैनल पर दिखाए गए शो के चलते भी काफी बार विवादों में रहे। अपनी कट्टर हिंदुत्ववादी छवि के चलते उन्हें उत्तर प्रदेश में गिरफ्तार भी किया गया था। तो दोस्तों, आपने देखा कि सुरेश चव्हाणके विवादों में अक्सर बने रहते हैं और अपनी इन्हीं हरकतों की वजह से वो कई बार गिरफ्तार भी हो चुके हैं। यही एक यात्रा शुरू की, जनसंख्या नियंत्रण को लेकर के हैदराबाद पहुंचे तो हैदराबाद में ओवैसी को कोसा और पुलिस ने दबा करके उन्हें तोड़ा और वहां से खदेड़ दिया। हैदराबाद में एंट्री नहीं मिली तो फिर मुसलमानों के खिलाफ अपने चैनल पर आकर के एक अड्डा बन गया है Sudarshan न्यूज चैनल मुसलमानों के खिलाफ न्यूज चलाने के लिए। ये वही जिहादी आतंकी पत्रकार है जो लगातार कभी ये खबरें दिखाता है कि देखिए मुसलमानों ने हिंदुओं का बहिष्कार करना शुरू कर दिया, वो उनसे सामान नहीं खरीद रहे, दिवाली में हिंदुओं का सबसे बड़ा अपमान कर रहे हैं। हालांकि जब ग्राउंड रिपोर्ट पर जाकर के देखा तो ऐसा कुछ नहीं मिला। फिर इनके मुंह पर करारा तमाचा जड़ा गया। लगातार इनसे सबक न लेने वाले सुरेश चव्हाणके के समर्थन में भारतीय जनता पार्टी के आला कमान नेता और आरएसएस के बड़े-बड़े नेता भी समर्थन में जुटे और उन्होंने सुरेश चव्हाणके को शाबाशी दी, पीठ ठोकी, पर फिर भी शाबाशी और पीठ ठोकना काम नहीं आया। संविधान है, उस संविधान के दायरे में रह करके अगर काम करोगे तो माना जाएगा, अगर संविधान का उल्लंघन करते हुए उनकी धज्जियां उड़ाओगे तो कोर्ट है, कोर्ट से ऊपर और बड़ी कोर्ट है, यूं ही आपको जलील होना पड़ेगा, क्योंकि जलालत आपकी रगों में शुमार हो चुकी है और जितनी बार आप जलील होते हैं उतनी ही नफरत से मुसलमानों के खिलाफ एक जहर उगलने में कामयाब होते हैं। एक बहुत बड़ी खबर जो सामने आई उसे लेकर के मैं आपके सामने जुड़ा था और ऐसी ही खबरों से आपको रूबरू कराता रहूंगा। तब तक के लिए दीजिए मुझे इजाजत, शुक्रिया।